उम्र के हिसाब से सब कुछ अच्छा भी लगेला।
क्या बुढ़ा गेल बना का?
अब हम ही तो नहीं कहा
हाँ, नहीं तो
तू सोलहों साल के नहीं खन।
आहा।
हाँ, सबका एक एज होता है। अब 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 वो।
पवन सिंह को अंकल कहने के बाद खेसारी लाल यादव ने अब क्यों मीडिया के सामने ये कहा नो कमेंट। जी हाँ, सोहर गाने वाली सवाल पर खेसारी लाल यादव ने हाल ही में एक इंटरव्यू दिया। इंटरव्यू उनके फरिश्ते फिल्म को लेकर था और इसी सेट पर जब रिपोर्टर ने उन्हें सोहर वाला सवाल पूछा कि आपको लेकर आजकल सोहर गाया जा रहा है, तो खेसारी लाल यादव ने कह दिया नो कमेंट। नो कमेंट उन्होंने क्यों कहा और किस लिए कहा, आइए हम बताते हैं। नो कमेंट उन्होंने इसलिए कहा क्योंकि खेसारी लाल यादव बुरी तरह से ट्रोल हो रहे हैं सोशल मीडिया पर। खेसारी खुद पवन सिंह से सिर्फ एक साल छोटे हैं। अगर पवन सिंह अंकल दिख सकते हैं तो खेसारी लाल यादव क्यों अंकल नहीं दिख सकते। वैसे अब खेसारी लाल यादव को चौतरफा विरोध का सामना जब करना पड़ रहा है तो खेसारी लाल यादव हैं कि अब खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे वाली स्थिति हो चुकी है, यानी कि पवन सिंह को बुजुर्ग भी बोल दिया। खैर बुजुर्ग बोला तो बोला, पवन सिंह के कई सारे गाने ट्रेंडिंग में चला रहे हैं और तो और इस वक्त खेसारी के गाने हिट भी नहीं हो रहे हैं। ऐसे में पवन सिंह के से पंगा लेने के बाद हर तरह से घिर गए हैं वो, और अब ये कह रहे हैं कि इन सब बातों के लिए नो कमेंट, यानी इस पे कोई प्रतिक्रिया ही नहीं देनी है। इससे साफ जाहिर है कि खेसारी सिर्फ ये सब कुछ इसलिए करते हैं कि जो उनका नाम थोड़ा बहुत लोगों के जहन से धूमिल होता जाता है, वैसे ही वो पवन सिंह का नाम लेते हैं और फिर से ट्रेंडिंग में आ जाते हैं। यानी कि खेसारी हुए, अक्षरा हुए, लोग पवन सिंह का नाम ही इसलिए यूज़ करते हैं कि उन्हें थोड़ी और पॉपुलैरिटी मिल सके या फिर वो लगातार न्यूज़ में बने रहें। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।